नमस्कार आप देख रहे हैं आज तक मैं हूँ आपके साथ रोहित सर्दाना शाम के पांच बज़ रहे हैं और वक्त हो गया है दिन की सबसे बड़ी बहस का यानि की दंगल का और मई के महीने से चले आ रहे हैं भारत चीन तनाव के घटने के संकेत मेरे हैं सूत्रों के मुताबिक आज की जो सबसे बड़ी खबर है वो यह है कि पूर्वी लग्दाक के सभी तनाव वाले इलाकों से चीनी सेना के टेंट अब हटने लगे हैं और चीन के विदेश मंत्राला के बयान में भी तनाव घटने की बात को लेकर प्रगती के संकेत साफतोर पर दे दिये गए हैं रविवार को भारत के NSA अजित दोवाल और चीन के विदेश मंत्री वांगी के बीच दो घंटे से भी ज्यादा की बातचीत हुई थी भारत का अधिकारिक बयान इस मामले पर अभी तक नहीं आया है लेकिन इस बातचीत पर चीन ने इतना जरूर कहा है कि दोनों पक्ष सैनिक स्तर पर हुई बातचीत में बनी सहमती को जल्द से जल्द लागू कर देने पर सहमत हो चुके हैं चीन अगर वाकई पीछे हटा है तो क्या इसे भारत सरकार और पीम नरेंदर मोदी की आकरामक रणनीती का असर माना जाए वैसे कॉंग्रेस लगाता च चीन मुद्दे पर सरकार को घिर रही है कॉंग्रेस ने आज भी सरकार पर हमला किया है कि जिस गुजरात से पीम मोदी आते हैं वहां चीनी अतिकरमन के दौरान भी चीनी निवेश क्यों बढ़ा दूसरी तरफ से बीजेपी के अधक्स जेपी नग्डा ने कॉंग्रेस के स संसद राहूल गांधी को ये कहकर घिरा है कि वो संसद की रक्षा मामलों की समिती के सदस्य हैं लेकिन इसके बावजूद उन्होंने एक भी मीटिंग अटेंड नहीं की और नहीं वो शांतिकाल के दौरान चीन के बौरडर पर दौरे के लिए जाने को मौजूद रहें क्या है आपको दिखा देते हैं इस बातचीत पर चीन के बयान में कहा गया है इस बीट चीन के विदेश मंत्राले के प्रवक्ता से जब गलवान में चीनी सेना के पीछे हटने पर सवाल पूछा गया तो उन्होंने कहा तनाव घटाने और सेनाओं को पीछे हटाने को लेकर प्रगती हुई है चीन का कदम साकारात्मक दिख रहा है लेकिन भारतिय सेना के सूत्र बिना निरिक्षण अभीज पर भरोसा करने को तयार नहीं है वैसे भारत चीन तनाव घटाने पर बात भले बनती दिख रही है लेकिन राजनीतिक पारा बेहत गर्म है बिजेपी अध्यक्ष जेपी नड़ा ने कहा कि कॉंग्रेस सांसत संसत की रक्षा समीती के सदसे हैं लेकिन उन्होंने एक भी मीटिंग में हिस्सा नहीं लिया तो उधर कॉंग्रेस ने ये कह कर हमला बोला है कि एक और चीनी अद्धिक रमन कर रहे तो दूसरी और गुजरात में चीनी निवेश बढ़ा राहुल गांधी एक रक्षा 27 कमिटी के सदस्य होने के नाते अपने कर्तविये को नहीं निभाया है कुल कमिटी के 11 बैठके हुमी एक साल के अंदर किसी एक मीटिंग में भी राहुल गांधी शरीक नहीं हुए इससे क्या पता चलता है राहुल गांधी केवल हलकी राजनीती के लिए सेना के मनोबल गिराने के लिए और अपने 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 एंटर्टेन्मेंट के लिए केवल रक्षा के संदर्व में बाहर बात करते हैं जनता जो करना चाहती है कर रही है जनता चीनी माल के खिलाफ अंदोलंग भी कर रही है अलग-अलग ट्रेडर सेल्स भी कर रही है सब कर रहे हैं आप क्या कर रहे हैं सरकार आपकी है गुजरात से आप आते हैं गुजरात पिंदर गिंदू है चीन की निवेश का उस बाबत आ रहे हैं ये देश जानना चालता है जाहिर तो पर चीन का मुद्दा बॉर्डर पर भले ही खत्म हो जाए लेकिन देश की सियासत में अभी बना रहेगा गीता मौन और अभिशेग बल्ला के साथ मंजीत नेगी दिल्ली आज तक तो जैसा हमने आपको बताया है हमारे साथ केवल दो महमान संबित पात्रा बीजेपी से और गौरब बल्लब कॉंग्रेस पार्टी से अपनी अपनी बात रखने के लिए तो चीन कह रहा है कि पीछे हट रहा है चीन राहूल गांदी को हो जाएगा यकीन गौरब बल्लब जी डेड़ मिनट में अपनी बात कहिए फिर डेड़ मिनट संबित पात्रा बोलेंगे जी आपने आज प्रोग्राम की शुरुवात करी और आपने पहला शब्द जो रोईट जी यूज करा कि मई के मईने से चला आ रहा ये मई के मईने से चला आ रहा जो विवाद है और उसका चीनी सेना जब अंदर आ गई जब हमने सवाल पुछा तो भारती जनता पार्टी क अद्यक्ष क्या बोलते हैं कि राहूल गांदी जी ने स्टेंडिंग कमिटी की मीटिंग अटेंड नहीं करी क्या मीटिंग अटेंड करने से भारत मा के 20 जवानों को सपूतों को बचाया जा सकता था क्या मीटिंग अटेंड नहीं करी तो क्या चीनी सेना भारत मा की सरजमी में अपने पर्मानेंट स्ट्रक्चर बनाए तो ये सब जायस है अगर मीटिंग अटेंड नहीं करी तो क्या गलवान वैली हो पैंगॉंग सो लेक में मेंडरीन में साइनेज लगाना ये जायस है क्या ये बताना चारे है कि राहूल गांदी जी ने मिटिंग अटेंड नहीं करी तो हमारे बारत मा के 20 सपूर जिनोंने सादत दी वो कोई गलत नहीं है वो सही है ये बताना चारे है अरे भारते जनता पार्टी जिसकी की सरकार है उसके द्यक्ष की ऐसी वानी ऐसी सोच मैं तो हजप्रव हूँ मैं तो मैं लगता था उनको भुगोल का ही ज्यान नहीं है आज पता चला उनकी सामरीक मैत्रू की चीजों पर उनका ये जवाब मैं तो आश्चरी से चकित हूँ मेरा आज भी वो ही सवाल है कि किन परिस्तितियों में भारत मा के 20 जवानों ने शादत दी देश आज भी ये सवाल पूछ रहा है कि डैकसांग एरिया में चीनी सैनिक है की नहीं तो देश सवाल पूछ रहा है कि पैंगोंग सोल लेक में एलसी के हमारी तरफ 8 किलोमीटर मेंडरिन में साइनेज क्यों लगाये जा चुके है तेश ये सवाल पूछ रहा है कि हाट स्प्रिंग में और गलवान वैली में हैली पैड बंकर पर्मानेंट इस्ट्रक्चर क्यों बनाये चीनी सैना ने इन सवालों का जवाब दीजिए और रही बात आपके कौन मीटिंग अटेंड कर रहा है नहीं मैं उसकी बारे में आज पूरा लेका जोका बताऊंगा पर्धान मंत्री जी ने संसत के साथ क्या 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 किया वो भी लेके वैठाओं आपको आश्चेर यह होगा रोई जी इस तेड़ मिनिट का समय में यही अपनी बात प्तम करता हूँ चलिए डेड़ मिनिट हो गया अभी आगे आऊंगा तो आपसे यह सवाल तो भी मैंने पूछा नहीं था कि राहूल गांदी ने मीटिंग अटेंड की नहीं की जब स्टेंडिंग कमेटी की टीम गई तो राहूल गांदी कहा थे उस वक्त तीम के साथ क्यों नहीं गए उस उसके अलावा सब बाते कहीं क्या ये डिफेंस मेकनिजन है कि भाई जिस चीज़ पर हमें पता है हमारी गर्दन पकड़ी जाएगी उस पर पहले जवाब देदें अभी रुकते हुए संबित जी से पहले कॉमेंट लिलू वरना उन्हें लगेगा कि भाई हमें मौका नहीं संबित पात्रा उन्होंने जो सवाल उठाया वो ये है कि राहूल गांदी स्टेंडिंग कमेटी की मीटिंग में चले जाते तो क्या चीन की सेना वहां नहीं आती जहां से अब पीछे हट रही है एक इसके लावा जो सारे सवाल उन्होंने उठाय वो आपने सुनी लिए बो इससे हमें कोई फरक नियुक्त करने के अवशक्ता नहीं है जिसके अध्यक्ष को इन्सीसी का फुल फॉर्म पता नहीं है वो दूसरों का घ्यान थर्मोमीटर लेके चेक करने की आवशकता नहीं है पहले अपने अध्यक्ष को NCC का फुल फॉर्म सिखाईए देखिए रोहिज जी जो दस बारत दिन से डिबेट चल रही है कॉंग्रेस बीजेपी कॉंग्रेस बीजेपी किसली रिबेट चल रही थी इन्होंने कहा कि सुत्रों की हिसाब से सोर्सेज बता रही है कि हमारे जमीन पे कबजा हो गया है आज मैं टीवी देख रहा हूँ आज आप लोग कह रहे हैं और मैं अभी हिंदू का टाइमस अफ इं यह लिखा हुआ है शुत्रों के मिसाब से लिखा हुआ है यह तो मैं नहीं जानता हूं क्योंकि अभी तक कुछ बताया नहीं है और ना ही मैं कुछ प्रियाम्ट करूंगा तो उस समय सुत्र ठीक थे अब सुत्रों के ऊपर चुपी है इस प्रकार की राजनीती हिंदूस्त धेश कौई नहीं पूछ रहा है ना इनका जो मोटो है राहूट जी का अंकरना काम काff 이야기 केवल जिकर करना और जिकर का केवल फिकर करना कोई दखीए जो तेरह मीटिंग के बारे में बात हो रही है ग्यारा मीटिंग के बारे में बात हो रही है काम ना करना क्या होता है आप स्टेंडिंग कमिटी के मेंबर है आप मीटिंग में नहीं जाएंगे उपर से बोलेंगे मी खर दे जाते, टैंक नहीं होती, आठलरी नहीं होता, बंदुक नहीं होता, विमान नहीं होते, तो फिर कैसे लड़ते, इतना तो गुद्धी होनी चाहिए ना कि इतनी गुद्धी भी हम ले लेके डिबेट में आके इनको देंगे अर्दी. ठीक है, ओके, गौरब बलब वैसे वाद तो बताईए, कि जाते क्यों नहीं मीटिंग में, ट्विटर पे तो इतना अल्ला मचाय हुए हैं, लेकिन जहां जाके बोलना चाहिए था, जहां जाके सरकार का कॉलर पकड़ना चाहिए, जहां बैठके वो फैसले लेने की स्थिती म हो सकते हैं, फैसले रोकने की स्थिती में हो सकते हैं, बहाँ से वो गुम रहते हैं, क्यों? मिला के 24 घंटे उपस्तित रहे पूरे साल में, यह रिकॉर्ड है, यह भी गिनीज रिकॉर्ड बनाया, और एक राज्य के चुनाव में वो पांस दिन तक चले गे, पांस दिन उस राज्य के चुनाव में चले गे, पर लोकसभा और राज्य सभा में, भारत के प्रधान मंत शेया जी को उपस्तित रहना चीए था, संसत की तो डेट्स प्रधान मंत्री चीज से पूच के उनसे उनका आगे का प्लान लेके डिसाइड होती है, क्यो नहीं गए, क्यो घूम रहे थे, क्यो विदेशों के दौरे कर रहे थे, क्यो उन देशों के दौरे कर रहे थे, जो क्योंकि प्रधान मंत्री विदेश यात्रा पर थे, इसलिए राहूल गांदी स्टेंटिंग कमिटी की मीटिंग में नहीं जाते, या जब दोरे पर जाती ये कमिटी तो वो साथ में नहीं जाते, वो अपना विदेश निकल जाते हैं, क्योंकि PM विदेश गए हूँ रोइद जी मैं आपको एक चीजँ कुछे थो कि आज मुख्य मुध्दा क्या हैna आज आपकी और दारे कि के चलेगी he आपको मानने पड़ेगी, पहले भी तो आप सूत्रों के हवाले से लेके बैखे थे, तो आज जब सूत्र वाइस वर्सा खेर तो भी तो मानने पड़ेगा आपको. रोई जी, बोलने तो दीजिये, अब वो दो किलो मीटर पीछे जा सकते हैं क्या, अला कि इनके यहां तो लौ ग्रेविटी को भी इनके मंत्रियों ने चेंज किया हुआ है, यह कुछ भी कर सकते हैं, बिना आगया है, पीछे क्यों गए, तो परधान मंत्री जी है, देश के पुछनों आपसे, आप तो सर मेक्टिक इस तरीके से बात करते हैं ना, मुझे एक बात बताइए सर, यह किस ने कहा था कि कोई आगे नहीं आया, प्रधान मंत्री ने जरूर कहा कि कोई हमारी सीमा में नहीं गुसा, लेकिन इस बात को तो भारत ने कभी नकारा नहीं कि ची जून को रोई जी, माने निये प्रधान मंत्री जी है, मेरे और आपके, हम सब के देश के प्रधान मंत्री जी है, मुझे कश्ट हो रहा है, यह बोलते हुए कि वो जूट बोलते है, 19 जून को वो बोलते थे, कि ना कोई गुसा है, ना कोई गुसा हुआ है, अरे बही कोई यही बात तो मैंने भी कही कि आप इसी का हवाला दे रहे हैं अगर तो उस बात को तो उन्होंने साफसाफ कहा ना कि सीमा पार करके कोई नहीं घुस पाया आपके देश में और उनको रोकते हो यह हमारे पार देश के जवान सहीद हुए या तो आप गौरफ जी एक कहावत है क्या आप लोग इस पॉलिसी पे चल रहे हैं कि हमसे कुई हो नहीं रहा है तो अपने काम करते हैं पब्लिक को कन्फ्यूज करके रखते हैं बरगलाते रहते हैं रोई जी ये कॉंग्रेस सवाल नहीं पूछ रही है जनरल वीपी मलीक बोधपूर सैनात्यक्ष पूछ रहे है लेफटिनेंट जनरल हुड़ा लेफटिनेंट जनरल पनाग लेफटिनेंट जनरल प्रकाश मैनन बड़े रक्षा विशेशक्ग जैसे की ब्रह्मा चेलानी जी वो कहरें डैफसांघ में घुसी व adjustी हुई है भारत की side of L.C में घुसी वी है गल्वान वैली में 423 मिटर आउड side of L.C में घुसी वी है और तो और रोईज जी भारत के राजदूत है जो चीन में वो कह रहे है भारत की side of LAC में गुशी वी है और प्रदान मंत्री जी कहते है गुशे भी नहीं है अब दुख होता है न रोज जी प्रदान मंत्री को ये बोलते हैं कि प्रदान मंत्री जूटे हैं ये दुख होता है मुझे बोलते हैं कश्ट होता ह तो ये दुख है जो रोक लेता राईल गांधी को standing committee की meeting में जाने से या वहाँ दोरे पर जाने से शांतिकाल में जब देश की सरकार जो standing committee के members ये देखते और दिखाते हैं कि वहाँ की मौझूदा स्थिति क्या है इस दुख में नहीं जाते हो तो रोई जी जब 2014 से 2019 की standing committee of defense की कई committees की meeting में राहूल गांदी जी ने presence दी है और बढ़ चड़के हिस्सा भी लिया आपके जानकारी में आपको होगा जरूर क्योंकि आप बहुत research करके आते हैं ऐसे show नहीं करते हैं यह पता अच्छे से यह दो 2019 के बाद जो नहीं पार्ड़ा में चासते हुआ फिर उनको चाय अच्छी नहीं लगी बिसकुष अच्छा नहीं लगा जो उन्होंने जाना बंद कर दिया क्या हुआ नहीं जाने बंद करने की बात नहीं है मैंने तो सवाल पूछा कि भारत के परदान मंत्री जी संसत में क्यों नहीं आते हैं उनको संसत चे ऐसी क्या घ्रणा है कि 2018 में मात्र चौपिस करेंगे तो मतलब जैसा PM बेव करेगा वैसे राहूल गांदी बेव करेंगे राहूल गांदी PM के नक्षे कदम पर चल रहे है राम मंत्री एगर चार देशों की दौरे पर जाता है तो राहूल गांदी कहेंगे कि मैं भी जा रहा हूँ मनमौन सिंह जाते थे तब निकल जाते थे कहा राहूल गांदी ऐसी आपके माध्यम से संबित पातराजी से एक सवाल पूछ रहा हूँ, कि जिस देश के हमारे मजबूत देश के प्रदान मत्री, जब 18 गंटे काम करते है एक दिन में, और वो संसत के सत्र में, तोटल पूरे साल में मात्र 24 गंटे उपस्तित रहते हैं, राजी सवा और लोक सवा खा गूमते रहते हैं, चम्मालीज देशों की यात्रा में क्या पाया देश ने, 18 बार जूले खाए, चीनी राष्ट पती के साथ क्या पाया, दो क्लाब में पर्मानेंट इस्ट्रक्चर बनगे, गलवान मैली में हलिपेड बनगे, या पैंगॉंसों में रडार लगिया, यह यह डालोग रोजवाला हो गया, अब समय थोड़ा कंट्रोल करते हैं, यह तो रोजवाला डालोग हो गया न, यह शुरू में बोल भी चुके आप, संभित पात्रा, रेपीट एलिकास नहीं, मुद्दे की बात, जो उन्होंने सवाल उठाया, कि PM इतने देशों की यात मैं दीजेगा, बोलता हूं, पहले तो इन्होंने कहा कि, 2014-2019 के बीच में, राहूल गांधी बहुत सारी डिफेंस, स्टेंडिंग कमिटी के मीटिंग में चले गए थे, 2014-2019 के बीच में, राहूल गांधी वस दा मेंबर ऑफ पारलामेंटरी स्टेंडिंग कमिटी ऑन एक्स् नमबर एक, नमबर दो, ग्यारह मीटिंगे हुई थी डिफेंस कमिटी की, मैं अब डेट भी लिखा हुआ है, ग्यारह बार मैं डेट पढ़ूंगा नहीं, मैं पहली मीटिंग 27th, 9th, 2019 को हुई थी और लास्ट, 12 मार्च 2020 को हुई थी, ग्यारह बार में साथ बार राहुल गां से मिलके देश के विशह में बात करने चले गया थे, इसलिए राहुल गांदी ये साथ, छे साथ बार बैंकोक चले गए, इन जिस सब डिफेंस की मीटिंग चल रही थी, थर्ड बार, देखिए अभी अगर आकास फटेगा, और आकास से भी आकास वानी होंगी, कि नरेंद् किलो, फीट के ऊपर भी, मैं कंप्लीट कर लो, 11,000 फीट के ऊपर भी भाषन दे सकता है, यह आप और मैं भी जानते हैं, हेल्थ के लिए कितना खराब होता है, उसके बावजूत ये कहना, कि वो व्यक्तिक काम नहीं कर रहा है, चौथा विशह उन्होंने उठाया, कि कोई ऐसा हो सकता है क्या, कि आगे बढ़कर पीछे, देखें तो LAC में क्या हो रहा है, यह तो हमने आपको सौ भार समझाया, मगर मैं उदाहरन देने वाला हूं, कि कैसे बीना आगे बढ़े भी पीछे हटाया जा सकता है, कि आप आगे भी नहीं बढ़ेंगे, मगर पीछे होते तो LAC के आगे नहीं आके, ठीक है, आब आप रोईजी, मैं समझा रहा हूं, सुनिया, मैं बहुत देट पर सुनिया, मैं जानता हूं, आपका फिवरेट टॉपिक है, मसला राहूल गांदी नहीं है, मसला इस वक्देश की सीमा पर जो परिस्थिती हो गई है, वो है, ठीक ह पर जान भी, फिर भी जनता ने आपकी बात को सुविकार नहीं किया, प्रदान मंतरी की बात को सुविकार किया, उनको दोबारा बोटे दिया, तो गौरव जी इसलिए जूट सच का फैसला जनता पर छोड़ देते हैं, एक दूतरे को जूटा कहने से कोई सम्मान गिन नही को सुविकार को दिते हैं, तो गौरव जी जैनता दोबारा बोटे हैं, तो गौरव जी इसलि은 सम्मान गिन नहीं है, क्योंकि शवाल उनकी होते हैं, ये इंड्या टूटे का एक आर्टिकल लेकिल लेकिया है, प्लीज क्लोज अप करिएगा तो दिखाईएगा, ये आर्ट कोई बहुत पुराना आटिकल नहीं है, 2008 का आटिकल है, जब 26.11 में मुंबई में टरर हमला हुआ था, उस समय राहूल गांधी फार्म हाउस में पाटी मना रहा थे, सुबह 5 बजे तक, और ये मैं नहीं कह रहा हूँ, इंडिया टुडे का आटिकल है, इसलिए राहूल प्रदान मंत्री जूटा है, मैं कहूंगा राहूल गांधी निकम्मा है, तो कैसा लगेगा, वैसे तो ठीकी बोल रहा हूँ न, राहूल गांधी निकम्मा है की नहीं बताईया, ओके, गौरब बलब, इन्होंने एक बात कहीं पहले, जिस पर आपने कॉमेंट नीचे, और पर बलब, आपने, ठीक है, ओके संबिजी, जरा वो सवाल, जो बीच में एक रह गया, क्या गौरब बलब पॉलिसी ये हो गई है की काम तो करो मत, लेकिन काम का फिकर करो और फिकर का जिकर करो, या काम का जिकर करो और जिकर का फिकर करो जैसा ये कह रहे थे थे भी, इसलि पर सवाल उठाना गलत है, ट्विटर पर या कोई भी सोशल मीडिया के मात्यम में, क्या देश की सिमाओ पर चीन की सेना गुज गई, ये सवाल उठाना गलत है, जो आज स्वयम देश के बड़े प्रतिष्टित चैनल आज तक और इंडिया टूडे टीवी ने बताया कि LAC क हमारे साइड बंकर बनके, पर्मानेंट इस्ट्रक्चर बनके, हैलिपेड बनके, रैडार बनके, आपी की न्यूस थी, क्या इन चीजों पर सवाल उठाना गलत है, मुझे लगता है, सची देश भक्ती यही है, कि देश की जो सोईवी सरकार है, जो चीन के सामने मूख नित क्या होता है, 2018 में 400 गंटे से जादा पारलियमेंट चली, 400 गंटे से जादा, और माननिये प्रधान मंतरी जी 24 गंटे रहे, टोटल मिला के पारलियमेंट में, अरे आप तो 5 परसेंट पे हो, 5 परसेंट वाले बच्चे, 10 परसेंट के सवाल नहीं करते, ज्यान रखिए इस को और टीसरी बात रोई जी, बहुत मेचा है, पिर से जाधान के सवाल नहीं के जी और मामना बाई आप के लिए इस पिकाल चल बुलाएंगे, फिर आप बताइए, पिर आप शल के बताईए, पिर आप जिन के बताईए, पुछ आप से जो सवाल पुछा, अच्छा नहीं आप देखिए हम चीन की मुद्दे की important बात कर रहे हैं, यह कह रहे मैं haircut करने जाओंगा, नहीं करवाइंगे आपसे, जब जरूत होगी बुला लेंगे, अभी चुप रही है, बैट जाहिए अपने घर, फिर अब मैं important बात मैं यह बोलना चाहता हूँ, कि जब मुर्ली मनोर जोशी जी, जब देश के defense committee के जो chair person जनरल खंडूरी जी यह कहते हैं, कि भारत के defense के 68% हतियार, obsolete, जंग खाके बेकार हो चुके है, vintage category में है, परधान मंत्री कार्याले को वो चिथी लिखते हैं मुर्ली मनोर जोशी जी, कि देश में 62 के बाद, आज तक क सबसे कम defense budget का allocation है, जनरल खंडूरी PMO से मिलके आते हैं, कि 68% हतियार, vintage category के हैं, आप चुपो जाते हो, आप कुछ allocation ही नहीं करते हैं, देखिए, बासट आपकी ही दुखती रग है, फिर कोई पैर रग देगा, फिर आपको दिक्कत होगा, कोई दिक्कत नहीं है, आप बार- मंत्री एक जगा के दौरे पर थे, विदेश के, रक्षा मंत्री दूसरे देश के दौरे पर थे, और सेना का चिप छुट्टी मना रहा था श्रीनेगर में, यह थी हमारी war readiness, तो फिर आप रजाएंगे उसमें सर्थ, मैं आप बोलने दे रहा हैं, मैंने तो सुना पूरा ब अच्छा आपने 400 गिन लिए, इधर कोई 40 बताता है तो आपको बुरा लग जाता है, कि कैसे गिने, फोटो तो लाएं नहीं साथ में, आपने 400 गिन लिए, मोधी की लेन में फोटो देखते हैं, तो आपकी पार्टी के हैंडर से ट्वीट होता है, कि कैमरा साथ लिके गए लेकिन इंद्रा नाजी पोटो आपको यही लिखके डालते हैं, कि वो भी गई थी, तो यह नहीं बताते हैं, किस पेंटर से बनवाई थी आपने, रोई जी मैं बोल नहीं पाऊंगा, तो फिर कैसे जवाब दूगा, आप मुझे 30 सेकिंड का समय दीजिए, फिर मैं आपका सवाल सुनूगा. तो क्योंकि पीम डिस्कवरी शूट कर रहे थे इसलिए राहूल गांधी के बैंककॉक दोरे स्टेंडिंग कमिटी की मिटिंगों को छोड़के जायज है। जी मुख्य मुद्धा क्या है। राहूल गांधी जी जाये दिल्ली, बंबई, कलकत्ता परचीन की सैना अंदर कैसे इसका जवाब दीजिए। प्रदान मंत्री जी जूट क्यों बोलता है। इसका जवाब दीजिए। 20 जवानों की साधत कि परिश्टितियों में होई। इसक सम्भित पात्रा के पास जारा हूं। ठीक सर, ओके, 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 याद आपने 19 के चुनाओं के पहले भी चौकिदार चोर करवाया था। लेकिन जनता ने चोर किसको बना आई या आपने देख लिया। इसलिए सारी चीज़ें जो याद कराई जाएं, व बहराल, इस चीज़ की बैस नहीं है, बैस इस चीज़ की है, कि सीमा पर इस समय जो, सार, मुझे पता था आप यही कहने वाले हैं, सर, मुझे पता था, जब आप यह कहते हैं ना कि लाभानी के लिए नहीं कर रहे हैं, सर, राजनीतिक पाटिया बजन करने के लिए नहीं ब हम भी जानते हैं तो हमारा भी हमारा भी अध्य है संभी पात्रा जवाब दीजिए उनके आरोपों का फटावच्छे उन्होंने नाम ने लिया बैंकोक का लेकिन एक तरीके से जस्टिफिकेशन है कि पीम डिस्कवरी का शूट कर सकते है राउल गांधी बैंकोक नहीं जा सकत करने बीच में उनको टोका उसके बाद वो चुप रहें आपको भी सुन लेना चाहिए है ना प्लीज वरना अच्छा नहीं लगता सर एक की आवाज खुली हो एक की बंदो बड़ा अजीब सा लगता है एक एक करके बोलीजे आपनी अपनी बात दोनो मैं बीच में टोका ट यह जो मैंने आपको वीडियो भी दिखाया है यह वीडियो सलमान खुरशीत का है 2013 में जब इसी प्रकार का एक विवस्था बना था चाइना के साथ स्टेंड ओफ चल रहा था सलमान खुरशीत को भेजा गया था बीजिंग बीजिंग से आते ही जब प्रेस कॉंफरेंस हुआ तो औरोंने कहा बीजिंग इतनी सुंदर थी इतनी अच्छे फूल खिले हुए थे टिना में स्कुर इतना सुंदर था कि अगर मुझे मौका मिलता तो मैं वही बस जाता आप सोचिए जरा रोई जी यह कोई साधारन इतनले में बिजिंग को चले गए ये तो आपको लग रहा हो कि मजाक पर जाना चाहता कोyan कोरेंस प्राइं का याद रखिए यह जिस प्रकार से मोदी जी के उपर घणा कर रहे हैं यह अलग-अलग शहरों में अलग-अलग देशों में यहीं लग रहा है इनका प्रशन था कि सारा सारा जो है विंटेज हो गया अब शचानक टो विंटेज नहीं बना होगा मतलब सोचिए यह मा बेटे ने विंटेज रखा हुआ था वहारा कुछ विंटेज रखा हुआ था जैसे नहीं गाड़ी रफेल आई एक मिट में कम्प्लीट करनों प्लीज जैसे रफेल आई यह नहीं चाहते थे रफेल आए इसलिए उस समय भी जिस प्रकार का जूट पैलाया था जाते नहीं थे की देश का अप्रेडिशन हो 2008 से रो कंडूरी जी काई नाम लेके करें कि आपके अध्यक्ष और उनकी माता जी सब्सक्ता में थे तो उस समय खरीद में इतना देर लग जाती थी के विंटेज हो जाता था वह आप ही परारों बगारें पलटके उन्हीं कंडूरी साब का वाला देते हुए जिनका आपने सवाल तो पहले वो पूरा करने जवाब फिर आप आजेंगे गोर्ण जी तो कि और तो कोई है नहीं आपी दोनों हैं तो किसी का समय तो जाएगा नहीं संबित पूरा कीजे देखे रोहित भाई आप सोचे खुद इन्होंने अपने मुह से कहाया कि सारा का सारा हमारा असला लगभग 70 प्रतीशत विंटेज था मैं आज सवाल पूछ रहा हूं विंटेज बननी क्यों दिया क्योंकि मैं बताता हूं इनके डिफेंस मिनिस्टर का अधिकारिक बयान है नो डेव्लाकमेंट इस बेस्ट पॉलिसी नो बॉर्डर इंफ्र स्ट्रक्चर अबधासर मोई यौिकाशल चाइना हने कुद कहा है कि बीचे भ लेकास पुछ लिजिए सर्मया था, इनके बीच में भी बूलुक के बूलरा, था मैं पूछ रहा हूँ ना सवाल आपको ये बुरा लग रहा है कि सलमान खुर्षीद विदेश मंत्री थे वो चीन जाके आए बड़े खुश हो गए और उन्होंने चीन की तारीफों के पुल बांद दिये लेटेर्य वैसे तरह रहे वह मुझे डाल रहे था आप निवेश देकर डाल रहे हैं फरक झाइब रोहीज जी जाके बीजिंग में बस जाना बीजिग ऐसा है कि मैं वहां बस जाओंगा और देश में निवेश इन दोनों में फरक है की नहीं और अभी आपने देखा कि इस प्रकार से जब से यह stand-off हुआ है कितने tender cancel हुए है कितने tenderों को अलग कर दिया गया है रेलवे में, BSNL में, MTNL में, आत्मनिरभर भारत, 59 Apps की company और उसमें इनको तो बोलने के अवश्यक्ता नहीं है Global Times खुद रिपोर्ट कर रही है कि 30 प्रतीशत इसमें से economic downfall होगा जो चीन को लाव हो रहा था तो यह कर रहे है ना, सरकार कर रही है ना, बीजिंग में बस जाना, बीजिंग से 2008 में M.O.U. साइन करना और उसके बाद चुपके चुपके under the table मा बेटे राजीव गांधी क्या मरहुम पती और मरहुम पिता के नाम पे पैसे खाना चीन की सरकार से उसमें और देश्ट में investment में और उस tender को cancel करने में फरक होता है रोई जी और बार बार इन्होंने कहा चीन का नाम नहीं लिया, अब बच्चा कहा इन्होंने, बच्चा बच्चा, दो बार प्रधार मंतरी को बच्चा कहा मैं एक बात कान खोल के सुन्डों Congress के प्रवक्ता हूं, जिसके घर में ऐसा बच्चा हो ना, बार बार प्रधार मंतरी को बच्चा बच्चा मत कहना, हैर कट करने आ जाओंगा एक दिन, क्यूंकि हैर कट करना कोई घ्रिनित काम नहीं है, आपने मुझे कहा ना, हैर कट, हैर कोई घ्रइकट करना कोई खराब काम चोटा काम नहीं है, हाँ, बच्चे का तो मैं बिल्कुल आओंगा बच्चे का अच्छे से करके जाओंगा Okay, okay sir, हैर कट कर रहे हैं, लेकें, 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 एक सेकेंड, सर, इस देश की जनता जो है ना, सर, वो मौकाने पर हजामत कर देती है अच्छे से और बता देती है किसकी बात उसको पसंद आई किसकी बात उसको नहीं पसंद आई क्योंकि उस जिल्टा को हर बार मौका मिलता है गौरब बलब अब बोली अपनी बात जो आप बीच में लगाता है बोले थे जी, 2013 में, इन्होंने 2013 का जिक्र किया, बोले, एक्सकलेशन हो रहा था, अरे जब हो रहा था तो बगत सिंग कोशियरी काये चले गए थे स्रीमा पर, क्या साइट सिंग लद्दा गुमने गए थी क्या रूडी जी को लेकर, क्यो बेजाता उनको, क्यो प्रणा मुखर जी के प दुष्मन देश से पैसा लेरो PM Care में, और PM Care से धानली कर रहे हो, वेंटी लेटर खरीज में, पैसा ले तो भर देचार हो, देड़ लग की चीज, चार लाख में खरीद रहे हो, जलिए प्रेश भार रहे में प्रेश पार को समझते हो, आप अपने आखने के वोगा है, ति आप विस्तार से फरक बता दीजेगा राजीव गांधी फाउंडेशन और पीम केर्स में पहले वो बोले एक बार वो बात पुरी कर ले फिर आप बोल लीजेगा सम्वित पास जनरल खंडूरी की रिपोर्ट में को इन्हों ने कहा कि अच्छा आम नहीं मानेंगे अरे मुर्लिमन और जोशी जी ने कहा जब वो पार्लमेंटरी कमिटी और एस्टीमेट के अध्यक्ष ते तो उन्होंने कहा कि आज तक का पिछले 56 साल का लोवेस्ट डिफेंस बजेट ऐलोकेशन है और डिफेंस पर्सनल के डिए को काटके आप यहाँ पे मोदी महल बनवा र और देश के साथ असत्य बोलना बंद करिये और टीवी में आके यह कॉमेडी करना बंद करिये सावालों का जवाब दीजिए एक डेप सांग एरिया में मेरा सवाला आती होई है सब्सक्राइब तो आप दोनों नहीं आज मौका चुका नहीं है कॉमेडी करने का तो दोनों नहीं मौका चुका नहीं है संबित पात्रा किन परिस्तितियों में 20 जवानों निशाद थी इसका जवाब तिल्वाई ये रोईची है अब क्यों समय जाय कर रह रहा हैं रिपीट टलिकास्ट क्यो ओक टोके पात्रां वहां में के पैसा ये असीर молव सकते हैं हमार भूंदेस era की एक सटे वोके समीत पात्रा वो कह रही है कि проблем के पैसा लोन अहीं तो हमर् dei Chatterjee Foundation में पैसा क्यों नहींक ने सकते हैं कि ऐसे आरजीendeu क्या है राजीव गांधी फांडेशन देशन यह कोई देश का फांडेशन नहीं यह पारिवारिक फांडेशन है जिसकी सो Helsinki सॉनिया जी है और बाकी दो मेंबर उसके राहुल गांधी प्रियंका गांधी और एक डॉक्टर मनमुहन सिंग और याद करिए इन्होंने पीम रिलीफ फंड से भी पैसा ले लिया था चाइना से भी पैसा लिया था चाइना की एंबेसी से भी पैसा लिया था इस पैसे का क्या करते हैं यह कोई पब्लिक फंड में डोनेट करते हैं जिससे गरीबों के लिए वेंटिलेटर लिया जाता है माप बेटे के लिए ये जमीन पे उन्होंने अपनी फैक्ट्री अस्टैबलिश की है क्यों नहीं पैसा देंगे दूसरी बात बहुत बहुत विनव्रता के साथ आपको क्या लगता है मैं आगर यहां मैप लेकर बैट जाओं सब समझा दूँ तो यह समझ जाएंगे आल पार्टी मीटिंग हुई, आल पार्टी मीटिंग में M.E.A. ने मैप के साथ सब कुछ के साथ प्रेजेंटेशन दिया, बाकी तमाम पॉलिटिकल पार्टी हमारी धूर विरोधी, महमताब एनरजी तक समझ गई, मायावती तक समझ गई, सब समझ गए, हमारे धूर प्रेजेंटेशन दिया और उनको लगता है इससे इनको सिंपथी मिलती है, आप देखिएगा, तास की गड़ी में 52 होते हैं, कितने होते हैं वो तास के पत्ते, 52 होता है, उसमें एक रानी भी होती है, जोकर भी होता है, ना तो वो गड़ी रहेगी, ना रानी रहेगी, ना सब कुछ जो हता है? ना रानी जाए करहरा है. ना अला तो प्रेश की मियर रहेगी, होता है, समभी जी, आप लोग आपस में क्यों बेढ़ जाते हैं, अप लोग क्यों कीम वड़ जाते इसकर करें, जोड़ी, अच्छा लगता है, तो पहल रायता पहलाने के लिए होता है, और अगर सीरियस नहीं होता है सर तो फिर जो एक्चुल प्लैटफॉर्म्स हैं ठीक है आप ट्विटर पे करिए कोई दिक्कत नहीं है वाटसअप में भी कीजिए हमें कोई आपती नहीं है आपका अधिकार है वाटसअप करना भी लेकिन जहां होना चाहिए पार्लेमेंटरी कमेटी की मीटिंग में वहाँ भी तो होना चाहिए न सर बहाँ पर क्यों नहीं होता रोई जी चीन के मुद्धे पे हमने तीन बार प्रेस कॉन्फरेंस करके सरकार से आगरे किया कि आप संसत की विशेश अधिवेशन बुलाईए आप चीन के बारे में सच बताईए हमने ऑल पार्टी मीटिंग में पूछा कि कितना कहां कहां चीनी सेना गुसी हुई है परधान मंत्री जी जब स्वयम पूल जाए जब ओल पार्टी बुला ली तो कहरें कि संसत का विशेश सत्र नहीं बुलाते तो लोग क्यों नहीं समझें कि आप असल में फैलाना ही चाहते है परधान मंत्री जी कुछ बोलते है हमारे चीन में राजदूत कुछ बोलते है और सूत्र आपके कुछ और बोल जाते है और यहां आके इन्होंने आज एक अजीब बात कही ओले आगे बड़े बिना भी पीछे आया जा सकता है अब कुछ सच है या जूत है यह डिसाइड कौन करेगा राहु गांधी करेंगे तभी सच माना जाएगा अथरिटी कौन है सर सेना है रक्षा मंत्राले है प्रधान मंत्री कारयले है या दस्जनपत है अथरिटी हमारे देश की सेना है हमारे देश के पधान मंत्री है आप कह चुके कि जूटे हैं, यह सब जूट बोल रहे हैं आपके हिसाब से तो, सेना जूटी है, आप ने खुद कहा, प्रदान मंत्री जूटा है, आप दस बार बोल चुके, विदेश मंत्री रक्षा मंत्री को जूटा आप आई दिन बताते ही हैं, हमारे देश के राजदूत ने कहा कि नहीं, रोईजी, कि हमारी side of LSE में चीनी सेना गुची विए, हमारे देश के विदेश मंत्री ने कहा कि नहीं, कि हमारी side of LSE में चीनी सेना गुची विए, और का और आज तक और इंडिया टूटे जैसा प्रतिश्टिक चैनल देश का फो तके ही यह वह भी बता रही है मैं तो इनको सच मान रहा हूं पर देश के पधान मंत्री जी कह रहे है कोई घुसा इनी है कोई घुसा इनी है जिसमें यह लिखा है कि दो किलोमेटर चीन की सेना पीछा ट रही है तो मैं यही तो बोल रहा हूँ रोई जी आपकी बात को सत्य माना इसका मतलब रोई जी आपका चैनल बोल रहा है कि परदान मंत्री जी जूटे है दुख होता है ना मुझे मेरे देश के परदान मंत्री को मेरे देश का नंबर वन चैनल बोलता है कि जूटा है संबित पातरा जवाब दीजिए. गौरइव जी हमें जो कहना हुता ना, हम साफ जो से कहते हैं, घुमा फिरा के, जुपा के नहीं कहते हैं, किसी की पीट पे बंदूक रखके नहीं चलाते हैं, जैसे आप चलाते हैं फाजी जेनरलों की पीट पे रखके, जो रिटार हो चुके या टीवी चैनलों की कंदे पर रखे जिनको आप आए दिन गाली भी दे देते हैं अपने सहुलियत के हिसाब से परसों आपके जिखा जो सज्जन बैठे थे आप ही की पार्टी के प्रवक्ता वो गाली दे रहे थे मुझे ही सर बैठके इसी कारक्राम में, तो हम झा मानूं सर्? कि आप इंडिया टुड़े के वरोसा करते हैं? या इंडिया टुड़े को इस्थामाल कर रहे हैं? तो इसलिए बहतर ही हो, सर. बारवभी. सर, आपने दिया नहीं थे, इसे मतलब नहीं है न, सर. आपी की पार्टी के अजिकारी प्रेक्ता मेर्टे अगर दे जाए यहां गारी और साथ में इंडिया टुड़े का स्क्रीन शॉट भी लेकर बैठे हो सर तो मैं क्या मानून को और देश उनके बारे में क्या सोचे की है यह कैसा अदमी है या क्या इसकी सोचे के लिए आप शब्द आपने मेरे मुँझे सुने रोई जी आज बता दीजे अगर वो ऐसी भाषा इस्तेमाल करें एक लाइन में मुझे गाली दे और दूसरी लाइन में इंडिया टुड़े का ही स्क्रीन ड्राइम निकाल के दिखाए तो सर जनता उनी का मुझे काला करेगी ना हमारा थोड़ी ना करेगी मैं केवल यह कहा हूँ कि हम जो कहते हैं अपने बूते कहते सर दूसरे के कंदे रखे बंदूक नहीं चलाते सर आप संबित पात्रा आईए अपनी बात रखिए आप ही के सवाल का जवाब ले रहा हूं संबित आप ही के सवाल का जवाब दे दीजिए चाब करें, थित्राई और वितंडावाद का जवाब नहीं होता है, उसमें जवाब नहीं दिया जाता है, मूं किन भी कर दिया अच्छा प्रधान मंतिरी जाके वहां पूरे देश को संबोधित करके आते हैं, आप बोल रहे हैं कि प्रधान मंत्री, पार्लमेंट क्यों नहीं बुला रहे हैं, जबकी बाकुरी कोई क्वाल्य च पॉस्तिक की और नहीं बोल रहे अब चिन्ता मत करो उसके डेट के बारे में भी बताया गया आप इनों ने कहा कि यह फिसिक्स की रोहिजी जिला रहा था कि प्लीज इंके आवाज को क्यों डाउन करते हैं जूट बोलना एक रोहिजी प्लीज अपके बीच में नहीं बोल रहे थे और प्लीज आप शुप हो जवाब दिलवा देना अब चुप हो जाईए अब मैं समझाता हूँ देखिए मैं अच्छे से देख रहा था आपके चैनल को भी देख रहा था राहूल कर्णवल ने समझाया भी कि LAC चाइना अपने साइड में LAC के अपने साइड में बिल्डप कर रहा था स्ट्रक्चर एरेक्ट करने की कोशिश कर रहा था वो भी 1993-1996 और 2013 के खिलाफ है अपने साइड भी नहीं कर सकता है उस पर भी देशकलेशन होना चाहिए जो आज आप लोग सोर्जस के माध्यम से बता रहे हैं यह जबरन प्रूफ करना कि इंडिया की मिलिटरी हार गई थी इ बिना आगे आए बिना इन्होंने फिजिक्स के बारे में फिजिक्स को एक कानून तोड़ दिया बिना आगे आए पीछे कैसे जा सकते हैं मैं इतना कहूंगा देखिए कारफोल के सुन्दो गौरब भाई आपको यह कॉमेंटर लगेगी मगर सच बता रहा है तब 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 और दबाब बना रहे हैं सरकार का मुताबिक उसी का नतीजा है कि चीन अब पीछे हटने पर मजबूर हुआ है विपख्स पूछ रहा है कि जब आगे ही नहीं आया आपके मुताबिक तो फिर पीछे हटने की स्थिति कहां से आई है ये कन्विंस करने में दिक्कत है या फि इसके जवाब हमें मिले उसमें 89 प्रतिशत यानि 89 परसेंट लोगों को लगता है कि हां मोदी की आकरामक रणमीची की वज़े से चीन ने कदम पीछे और 11 प्रतिशत को लगता है कि नहीं ऐसा नहीं